हेलो स्टुडेंट, गुड आप्टनून, वेल्कम टो अवर्साइट, टॉपर्स एक्जाम डॉट कॉम, प्रेंट्स, आज मैं आपके लिए एक नई टिक्रूमेंट टेकर आई हूँ, इसका नाम है इसके बारे में मैं आपको यहाँ पर बताने जाहा रही हूँ, इसकी पूरी इंफॉमेशन आपको यहाँ पर धी गई है उत्तर प्रदेश, राज्य, विद्यूत, उत्पादन, निगम लिमिटेड ने 31 पदों पर भरतिया निकाली है इसकी पूरी इंफॉमेशन आपको यहाँ पर धी गई है फो में प्लाई की स्टाडिंग डेटे 6 सितंबर 2022 और लास डेटे 6 एक्टूबर 2022 याने आप 6 सितंबर से 6 एक्टूबर के बीच फो में प्लाई कर सकते हैं इसके साथी ओफिशल वेबसाइट आपको यहाँ पर धी गई है आप स्केल ले सकते हैं इसके साथी मैं आपको वेकेंसी डीटेल देने जा रही हूँ यहाँ पर कंप्यूटर असिस्टेंट के 31 पदों पर भरतिया जारी की गई है इसके साथी कौलिफिकेशन आपसे मांगी गई है केंडिडेट किसी भी मान्यता प्राप यूनिवर्सिटी से ग्रेजवेट डिग्री होल्डर आवेदन कर सकते हैं इसके साथी हिंडी में टाइपिंग में 30 शब्द 30 मिलिट की स्पीड आपके पास होना आवशक है इस लिमिट आपको यहाँ पर दी गई है केंडिडेट की मिनिमम एज 30 इयर होनी चाहिए साथी में मैक्जिमम एज 40 इयर दी गई है इसके साथी एप्लिकेशन फीस आपको यहाँ पर दी गई है Candidate को 1180 रुपे शुल्क के तोर पर भरने होंगे साथ ही में SC और ST वर्ग के Candidate के लिए ये शुल्क 826 रुपे है Selection Process आपका रहेगा Candidate का Selection Computer आधारित परिक्षा और Hindi वर English टाइप इन टेस्ट के माध्यम से किया जाएगा Computer आधारित परिक्षा दो भागों में की जाएगी जिसमें से First Step में Computer Knowledge से संबंधित आपसे क्योशन पूचे जाएगे साथ ही में Second Step में सामान्य अध्यन और Hindi वर सामान्य इंग्लिश के क्योशन आपसे पूचे जाएगे POMA आप online कैसे apply कर सकते हैं इसकी detail आपको यहाँ पर दी गई है आप इसके help ले सकते हैं I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा So friends वीडियो को like कीजिए, share कीजिए, subscribe कीजिए Well icon पे click करना मत भूलिये जा इसके आपको latest exam की new notification मिलते चले जाएगे इस exam की best preparation आप हमारे portal topos exam.com से easy research सकते हैं Friends, visit का link आपको description box में दिया गया है Visit के link से आप एप भी download कर सकते हैं यदि यह आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो like करना मत भूलिये जा Friends, में next वीडियो में latest exam के साथ आपको फिर मिलूँगी मुझे सुनने के लिए धन्यवाद